Hello everyone, this is Ankita and welcome to Techno Lore. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे जो आपका ADIT second counselling update निकल के आया है उसके लिए। देखिए, जो अपडेट आया हुआ है वो बहुत ही अटपटा सा है, यानी कि समझ में नहीं आ रहा है लोगों को। और साथ में जो कट ऑफ है उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि जो कट ऑफ है वो आपका कितना परसेंट गया है, या फिर जो बच्चे जिनके 50% मार्क्स है या 50 से 60 के बीच में, लाइक आपका 57, 55 है, तो क्या उनका एडमिशन हो पाएगा या फिर नहीं। और डीजीटी ने एक और नया रूल दिया है यहाँ पर एडीआईटी कोर्स को लेके, तो उसे भी हम यहाँ पर समझेंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा ताकि सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाए और साथ ही आपको पता चल जाए कि आपका एडमिशन जो है वो कब तक यहाँ पर हो सकता है। क्लियर है सारी चीज़ें? तो चलिए, जो आपकी निम्मी वाली साइड है अपडेट तो आपका वहीं पर मिलेगा, तो ऑलरेडी मैंने ओपन यहाँ पर करके रखी। नीचे जैसे ही आप यहाँ पर आके देखते हो तो यहाँ पर क्या है कि आपको ग्रीन येलो कलर से आपका यहाँ पर क्या है कि ADIT counselling 2 के लिए जितनी भी क्वालिफिकेशंस हैं, यानी कि जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको यहाँ पर दे दिए गए। तो देखिए, पहला जो आपका है those who has scored 60% and above in AICET exam and not registered for phase first of counselling, ठीक है। तो इनके कहने का क्या मतलब है कि जो आपकी कट ऑफ है वो कितनी गई है, वो गई है अभी भी 60। तो भाई ऐसा क्यों है? या जो काफ़ी बच्चे जो यहाँ पर होप लगा के बैठे थे कि मेरा अगर 50% है तो वो यहाँ पर एडमिशन हो जाएगा, तो उनके लिए थोड़ी सी सैड न्यूज़ है। साथ में वो परेशान है कि क्या उनका एडमिशन हो पाएगा या फिर नहीं। तो देखिए, मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि जो डीजीटी के फंड है वो आज तक किसी को समझ में नहीं आया कि ये क्या करते हैं, किस तरह से काम करते हैं यहाँ पर। लेकिन हाँ, अगर 60% इन्होंने दिए, यानी कि क्या है कि अभी भी वहाँ पर सीट फुल्स नहीं हुई। 60% का मीन्स ये कि अगर फर्स्ट काउंसलिंग में आपका क्या है, मैं मान के चलती हूँ कि यहाँ पर 70 प्लस वाले जितने भी स्टूडेंट्स थे उनका एडमिशन आपका हो गया था, ठीक है। तो उसके बाद जो सीट बची, क्योंकि फर्स्ट काउंसलिंग में आपका जो 65 मार्क्स हैं या फिर मैं बात करूँ 62 मार्क्स हैं, तो उन बच्चों का एडमिशन नहीं मिला था, इसलिए जो आपकी सेकेंड काउंसलिंग की जो कट ऑफ है वो वापस से क्या कर दी गई है, आपकी 60% कर दी गई, ताकि जितने भी बच्चे जिनके 62 65 मार्क्स हैं उनको यहाँ पर एडमिशन मिल सके। क्लियर है? तो फर्स्ट चीज़ तो आपकी कि ऐसा इसलिए ले किया गया है ताकि पहले 60 वाले जो बच्चे हैं उन्हें यहाँ पर सीट मिल जाए, देन आपका क्या है कि 50% वाले जो स्टूडेंट्स हैं अगर सीट बचती है तो उन्हें यहाँ पर क्या है कि चांस मिल सकता है। क्लियर है? तो इसमें आपको परेशान होने की कोई नीड नहीं। ऐसा कभी नहीं होता कि आपकी फर्स्ट और सेकंड काउंसलिंग में ही सारी सीट क्या हो जाए, फुलफिल हो जाए। और अब तो और कम चांसेस हैं, क्योंकि आपका यहाँ पर क्या है कि जो बच्चे यहाँ पर सी I T S के लिए वेट कर रहे थे, जो बच्चे सी I T S के फॉर्म फॉर्म के लिए वेट कर रहे थे वो निकल के आ चुके हैं। तो काफ़ी बच्चे क्या है कि अपना जो सी I T S वाला कोर्स है उसे यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो इस वजह से जो आपके सीट बचने के चांसेस है वो यहाँ पर और ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि आपका अभी तक ऐसा कोई अपडेट नहीं है थर्ड काउंसलिंग को लेके, लेकिन डेफिनेटली आपकी जो थर्ड काउंसलिंग है उसके लिए यहाँ पर कोई ना कोई अपडेट ज़रूर निकल के आएगा। क्लियर है? यानी कि आपका जो थर्ड काउंसलिंग है वो यहाँ पर होगी। और मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूँ कि 50 प्लस जितने भी स्टूडेंट्स हैं 50 प्लस उनका एडमिशन मोस्ट ऑफ दी हो जाएगा। कि आपके अगर 50 प्लस हैं तो आपका एक जो एडमिशन प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट होगा। क्लियर है सारी चीज़ें? तो आप परेशान मत होइए, आपको कहीं ना कहीं एडमिशन मिलेगा। हो सकता है कि आपकी फर्स्ट चॉइस पे एडमिशन ना मिले, लेकिन आपको कोई ना कोई इंस्टीट्यूट यहाँ पर अलॉट होगा। एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि कौन-कौन यहाँ पर सेकेंड काउंसलिंग के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कुछ आपके यहाँ पर रूल्स दिए गए कि जिनके पहली बात तो 60% क्या होने चाहिए, 60 या 60% से अबव होने चाहिए। साथ में जिन्होंने क्या है फर्स्ट फेज में अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया, लाइक अगर आपके 65 मार्क्स है और आपने क्या किया है कि फर्स्ट फेज में रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो, तो आप एप्लीकेबल हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट जो है आपका वो क्या है कि 60% से अबव ये तो आपके होने चाहिए। साथ में क्या था कि अगर आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया था फर्स्ट फेज काउंसलिंग में, अपने वन थाउजेंड रुपीज़ जो थे वो यहाँ पर पे किए थे, लेकिन आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था, तो फिर आप यहाँ पर एलिजिबल है। क्लियर है? और ये वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो आपको वापस से देने की नीड नहीं है जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर फर्स्ट फेज में अपनी काउंसलिंग कंप्लीट करवा ली थी। याद रखिएगा वन थाउजेंड रुपीज़ आपको वापस से पे नहीं करने हैं। क्लियर है? नेक्स्ट मैं बात करूंगी थर्ड पॉइंट को लेके। ये थोड़ा सा नया पॉइंट है, साथ में कुछ सी I T S students के लिए यहाँ पर क्या है गुड न्यूज़ लेके आता है ये पॉइंट कि जो बच्चे सी I T S कर रहे थे, ठीक है, ऐसा इन्होंने फॉर्म भरते टाइम तो यहाँ पर शो नहीं किया था, जो बच्चे सी I T S कर रहे थे उन्होंने अगर फर्स्ट राउंड में भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया, सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया, लेकिन उन्होंने क्या था कि ADIT का एग्ज़ाम दिया हुआ था, ADIT का एग्ज़ाम दिया हुआ था और वो सोच रहे थे कि मैं सी I T S के बाद ADIT का कोर्स कर सकता हूँ या फिर नहीं, तो उनके लिए गुड न्यूज़ है कि हाँ आप यहाँ पर इस कोर्स को कर सकते हो। आप अगर रजिस्टर्ड नहीं किए थे फर्स्ट में सेकेंड में, तो आप क्या है सेकेंड काउंसलिंग के लिए आपका क्या है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके अपना जो कॉलेज है उसे यहाँ पर चूज़ कर सकते हो। ध्यान रखिएगा ये अपेयरिंग वालों के लिए भी है, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है स्टेइंग इन सी I T S, यानी कि अगर आप सी I T S में अभी भी पढ़ रहे हो तो लगभग आपके जो एग्ज़ाम है वो अगस्त लास्ट या सितंबर तक आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे। तो जैसे ही आपके एग्ज़ाम होंगे आप अपनी जो ADIT की क्लासेस हैं, क्योंकि सेशन लगभग क्या है कि काउंसलिंग के वन मंथ बाद ही आपका यहाँ पर स्टार्ट होगा, वन मंथ बाद आपका जो सेशन है वो स्टार्ट होगा, तो आप क्या है ADIT course के अंदर इनरोल कर सकते हो। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी आपकी जो भी डाउट्स थे उनके रिगार्डिंग। अब मैं बात कर लेती हूँ कि सेकंड जो फेज़ है वो आपका कैसा प्रोसेस है, किस तरह से आपको यहाँ पर काम करना है। देखिए फर्स्ट फेज में जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है उन्हें आप वन थाउजेंड रुपीज़ नहीं देने, जिन्होंने नहीं किया था उन्हें वन थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। साथ में आपकी क्या है, कल से यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है दस तारीख तक, यानी कि आपके पास पूरे चार दिन थे, दस तारीख तक आपके पास टाइम है। आराम से अच्छे से सोच के भर लीजिए, क्योंकि आपका जो ट्रांसफ़र प्रोसेस है वो आपका नहीं होगा। तो इसीलिए जो भी फर्स्ट चॉइस भरें आप उसे सोच समझ के भरें, क्योंकि बाद में आपको ट्रांसफ़र नहीं मिलेगा। क्लियर है? एलोकेशन ऑफ एनएसटीआई जो है वो आपको ग्यारह तारीख को हो जाएगा। थोड़ा बहुत डिले हो सकता है क्योंकि ये डीजीटी है, इनका प्रोसेस थोड़ा सा डिले रहता है, तो ग्यारह से बारह भी आपका यहाँ पर हो सकता है। नेक्स्ट आपका रहेगा एडमिशन आप कहाँ करवाओगे जाके, अपने नियरेस्ट एनएसटीआई में तेरह तारीख से लेके सोलह तारीख तक के बीच में। तो ये इन्फॉर्मेशन थी, होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर कोई डाउट रहता है तो आपको क्या करना है, जो यहाँ पर लगातार वीडियोस देखते रहते हैं उन्हें पता है कि आपको हैशटैग डाउट के साथ जो भी अपना डाउट है उसे वहाँ पर कमेंट सेक्शन के अंदर लिख देना। बाकी अगर कोई और नया अपडेट निकल के आता है तो वीडियो के माध्यम से समझाने की कोशिश करूँगी। वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो, इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई अपडेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.